नमस्कार, आप देख रहे हैं The Bihar Top, मैं हूं आदेशपुरी। शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव kk pathak कल छुट्टी से आएंगे, लेकिन आपको हम बता दें कि छुट्टी पर जाने से पहले उन्होंने एक आदेश निकाला था जिसमें साफ-साफ कहा गया था कि वैसे सरकारी शिक्षक जो स्कूल न आकर निजी विद्या विद्यालयों में या कोचिंग संस्थाओं में अपनी सेवा दे रहे हैं तो वो चेत जाएं, उन पर कड़ी कार्रवाई की जाएगी। और इसके साथ साथ बता दें कि सभी जिलों को यह कहा गया था कि वो सभी कोचिंग संस्थानों से ये प्रमाण पत्र लें कि उनके यहाँ कोई भी सरकारी शिक्षक कार्यरत नहीं है और न ही भविष्य में उन्हें सेवा देने का मौका देंगे। आपको हम बता दें कि पटना में कार्रवाई शुरू हो गई है और लगभग निबंधित यहां पर एक हज़ार से अधिक कोचिंग जो है वहां पर कोई भी सरकारी शिक्षक अपनी सेवा नहीं दे रहा है। इसके साथ साथ आपको हम बता दें कि आपको जान के काफी आश्चर्य होगा कि पटना में गैर निबंधित लगभग बारह हजार से अधिक कोचिंग संस्थान हैं। डेढ़ लाख से अधिक कैंडिडेट जो हैं पटना में युवा जो हैं वो कोचिंग संस्थानों में पढ़ते हैं। आपको हम पूरा स्टोरी बताते हैं। पूरा स्टोरी ये है कि सरकारी स्कूलों में पढ़ाने वाले शिक्षक निजी कोचिंग में पढ़ाते पाए गए तो उनके खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाएगी। शिक्षा विभाग के निर्देश पर जिला शिक्षा कार्यालय ने जिलों के सभी प्रधानाध्यापक को पत्र लिखकर कोचिंग में पढ़ाने वाले शिक्षकों की सूची मांगी है। इस निर्देश के बाद सभी माध्यमिक एवं उच्च माध्यमिक स्कूलों के प्रधानाध्यापक ने लिखित तौर पर दिया है कि उनके यहां कोई ऐसा शिक्षक नहीं जो कोचिंग में सेवा दे रहे हैं। सभी जिला शिक्षा कार्यालय द्वारा तैयार फॉर्मेट में यही लिखा है कि कोई शिक्षक नहीं। इस संबंध में जिला शिक्षा पदाधिकारी पटना अमित कुमार ने बताया कि प्रधानाध्यापकों से मिले रिपोर्ट के बाद फिर से सभी स्कूलों की जांच कराई जाएगी। अगर किसी शिक्षक का कोचिंग में पढ़ाने का नाम आया तो उक्त स्कूल के प्रधानाध्यापक को भी निलंबित किया जा सकता है। आपको बता दें कि पटना में जिला शिक्षा कार्यालय की रिपोर्ट के अनुसार पटना जिले में कुल एक हज़ार सत्रह रजिस्टर्ड यानी कि पंजीकृत कोचिंग संस्थान चल रहे हैं। इनमें एक लाख इक्यावन हजार एक सौ चार बच्चे कोचिंग में पढ़ रहे हैं। नामांकित सभी बच्चे कक्षा नौवीं से बारहवीं तक के हैं। बिना पंजीयन के छोटे बड़े बारह हजार कोचिंग संस्थान पटना में चल रहे हैं। इनमें से वैसे भी कोचिंग संस्थान है जो प्रतियोगी परीक्षाओं की तैयारी कराते हैं, कुछ कक्षा नौ से बारहवीं तक की कोचिंग चलाते हैं। शिक्षा विभाग को पता चला था कि नौवीं से बारहवीं तक के कोचिंग संस्थानों में सरकारी स्कूल के शिक्षक भी सेवा दे रहे हैं। इसके बाद शिक्षा विभाग ने सभी प्रधानाध्यापकों से कोचिंग में पढ़ाने वाले शिक्षकों की सूची मांगी थी और सूची में यही आया है कि कोई भी सरकारी शिक्षक किसी भी कोचिंग संस्थान या निजी संस्थान में अपनी सेवा नहीं दे रहा है। तो पटना में आपको बता दें एक हज़ार सत्रह निबंधित कोचिंग संस्थान हैं और गैर निबंधित लगभग बारह हज़ार से अधिक हैं और निबंधित में Student की संख्या एक लाख इक्यावन हज़ार एक सौ चार है। तो आप समझ सकते हैं कि जो गैर निबंधित हैं और पूरे पटना में कितने लाख Student पढ़ाई करते हैं। तो बता दें आपको हम कि शिक्षा विभाग के आदेश का पालन होना शुरू हो गया है। हर एक जिलों में हर एक विद्यालयों के प्रधानाध्यापक से ये फॉर्मेट पे मांगा जा रहा है कि आपके यहाँ का कोई शिक्षक निजी विद्यालयों में या कोचिंग संस्थानों में अपनी सेवा तो नहीं दे रहा, अगर दे रहा तो उसकी सूची दी जाए, उस पर सख्त कार्रवाई की जाएगी। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। वीडियो पसंद आए लाइक शेयर करें, हमारे चैनल The Bihar Top को सब्सक्राइब जरूर कर लें। धन्यवाद।